आपको यह stop motion वीडियो जो अभी आपने देखा काफी अच्छा और इंट्रेसिंग लगा होगा तो अगर आप इस तरह की stop motion वीडियो बनाना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं उसी के बारे में बात करूँगा तो अभी आप जैसे देख सकते हो यहां पर एक light source है यह एक camera दिख रहोगा आपको यहां पर एक background है red color का और यह product है lens kit mobile की जिसकी मैंने review video बनाई थी तो इसकी जो आपने अभी stop motion वीडियो देखी उसी के बारे में हम discuss करेंगे कि आपको क्या चीजें ध्यान में रखनी है क्या camera settings होगी पांचे tips हैं जो मैं आपके साथ चेयर करूँगा जिसको यूज़ करके आप इस तरह की stop motion वीडियो बना सकते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा एं तक देखना है आप होपिंग आपको यह वीडियो कुछ अलग लगेगी जो नॉर्मल वीडियो आप यूट जो सबसे पहला point है जो आपको ध्यान में रखना है वो है आपको जो यह shoot है यह plan करना पड़ेगा पहले से ऐसा नहीं है कि आप just camera लेके and product लेके बैठे और आप कुछ भी shoot करना शुरू हो जाओगे इसमें काफी जादा planning involved होती है इतना आपको shooting में effort नहीं लगेगा जितना आपको experience के साथ पता लगेगा कि आपको कितने fps पे यह video editing में बनानी पड़ेगी पहले तो आप सारी photo shoot करोगे अब 10-15 fps के बीच में आपको यह video stop motion जो videos बनती है वो usually 10, 12, 15 fps पे होती है तो यह आपको देखना पड़ेगा कि आपको कितने fps पे video shoot करना है उस हिसाब से आपको उतनी photo shoot करनी पड़ेगी उस हिसाब से movements plan करना पड़ेगा वो सब होगा वो मैं आगे आपको दिखा दूँगा तो यह सबसे पहली चीज़ है आपको fps decide करना पड़ेगा आपको पूरा प्लान करना पड़ेगा कि आपको क्या motions दिखानी है किस तरह से पूरा shoot करना है तो एक प्लान करना पड़ेगा कि आपके जो products हैं वो कहीं background से color mix ना हो एक दूसरे को compliment करें और दोनों के colors अच्छे से हैं so that आपका जो product है वो अच्छे से visible हो and जो background में colors है वो भी अच्छे से उसमें दिखें तो यह आपको दूसरी चीज consider अच्छे से करनी पड़ेगी ऐसा नही तो वो चीज आपको ध्यान रखनी पड़ेगी अब तीसरी चीज जो आपको ध्यान रखनी है वो है light source अब यहां पे जो आप light source देख रहे हो मेरे सामने है यह continuous light है तो आपको try करना है कि आप continuous light में shoot करो because अगर आप flash में या अगर आप window light को use करोगे हो सकता है कभी clouds आ रहे लाइटिंग का continuous में आपको पता है उतनी light ही आईगी आप उसमें अच्छे से shoot कर सकते हो अब जो नेक्स चीज आपको ध्यान रखनी है वो है कि आप जब shoot कर रहे हो आपका camera एक ही position पे रहना चाहिए आप handheld shoot नहीं कर सकते है आपको यहां तो tripod पर रखना पड़ेगा किसी जैसे आप यहां पे देख रहे हो जो मैंने mount यूज किया विकास में को इस तरह के angle चाहिए था और इस setup में tripod में नहीं लगा पा रहा तो आपको जो भी setup आप create करोगे वहां पे आपको यह make sure करना है कि आपका camera जो है वो एक ही position में रहे उसकी position थोड़ी सी भी change नहीं होनी अगर वो होता है तो आपका end में जो result आएगा वो stable नहीं होगा और वो pleasing to eyes नहीं होगा अब last चीज और सबसे main चीज हम आते हैं वो है camera settings सबसे पहले आपको अपने camera को manual mode पे switch करना है यह बहुत important चीज है because जैसे मैंने बताया light आपको same रखनी पड़ेगी और उसी वज़ा स आपको जो camera settings है वो आपको make sure करना है कि एकदम same रहे है उस condition में अगर आप auto पे यह shut up priority पे डालते हो हो सकता है वो camera settings ज्यदा रधर हो और बाद में जो आपको final result मिलेगा उसमे exposure changes आएंगे सबसे पहले manual mode पे switch करोगे दूसरी चीज आपको सबसे पहले aperture value set करनी है aperture value आप देख सकते हो sweet spot basically आपके lens का aperture value होता है जहां पे आपको सबसे ज्यादा sharpness मिलती है तो f4.5, f5.6 पे अगर आप shoot करते हो ideally उसमें मिल जाएगा second चीज आप shutter speed set करोगे shutter speed could be anything between 1 by 80 औ 1 by 100 के आप पास आप shutter speed रख सकते हो depending on the light आपके पास क्या available है third चीज ISO आप aperture और shutter speed के depend करता ह है कि वह combination करके आपको ISO कितना मिल रहा है, अगर 100 पे आपको perfect exposure मिल रहा है that's great, नहीं मिल रहा तो आप ISO थोड़ा increase कर सकते हो, wide balance आपका manual पे रहेगा, आप manually एक wide balance set कर लेना उसी पे wide balance रहेगा, तो यह चीजें है camera settings की, तो आप मैं आपको कुछ shoot करके दिखाता हूँ, fast forward mode मैं दिखा दूँगा, जैसी मैं shoot कर रहा हूँगा, and end result I'll show it once again. तो यह था stop motion का tutorial, अगर आपको helpful लगा, आपको सीखने को मिला, तो इस video को ज़रूर like कर देना, और में को comments में अपने view ज़रूर पताना, तो यह था आज की video में हम मिलते है, next video में इसी तरह interesting photography, ideas, और videos के साथ, तब तक take care and keep clicking.